मदेश भर के अलग-अलग एलागों में फसे मजदूरों के लिए कॉंग्रिस अध्धिक्ष सोनिया गांधी ने एक बड़ा एलान किया है कॉंग्रिस ने एलान किया है कि प्रदेश कॉंग्रिस कमिटी की हर इकाई हर जरूरत बंद मजदूर के घर लोचने की रेल यातरा का खर्च उठाएगी सोनिया गांधी ने कहा है कि मजदूर देश की रीड की हटी है उनकी महनत और कुर्बानी राष्ट निर्मान की नीव है सिर्फ चार घंटे के नोटिस पर लोगडाउन करने के कारण लाखो श्रमिक और कामगार घर वापस नहीं लोच पाए इसके साथ ही केंद सरकार पर हमला करते हुए उन्होंने कहा कि मजदूरों के पास इस वक्त कोई साधन नहीं है लेकिन दुख की बात ये है कि भारत सरकार और रेल मंत्राले इन महनत कशों से मुश्किल की इस घड़ी में रेल यातरा का किराया वसूल रहे है इसलिए प्रवासी मजदूरों की घर वापसी के लिए रेल टिकेट का पैसा लेने के बुद्दे पर सियासत शुरू हो गई है। कॉंग्रेस ने केंद सरकार पर जम कर निशाना साधा, कॉंग्रेस का कहना है कि केंद सरकार में मजदूरों के साथ सोतेला वहवार किया है, सरकार ने मजदूरों की किसी भी तरह की मदद नहीं की है, कॉंग्रेस का कहना है कि मजदूर बिना किसी मदद के घर वापस लोट रह भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रेस ने मेहनत का श्रमिकों वे कामगारों की इस नीशुल्क रेल यात्रा की मांग को बार-बार उठाया है दुर्भाग्य से सरकार ने ने सरकार ने एक सुनी और ने रेल मंत्रा लेने इसलिए भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रेस ने यह निर्णे लिया है कि परदेश कॉंग्रेस कमेटी की हर इकाई हर जरूरतमन श्रमिक वे कामगार के घर लोटने की रेल यात्रा का टिकेट खर्च वेहन करेगी सिर्फ चार घंटे के नोटिस पर लॉकडाउन करने के कारण लाखों श्रमिक वे कामगार घर वापिस लोटने से वन्चित हो गए 1947 के बटवारे के बाद देश ने पहली बार ये दिल दहलाने वाला मंजर देखा कि हजारों श्रमिक वे कामगार सेकडों किलोमीटर पैदल चल घर वापसी के लिए मजबूर हो गए ने राशन ने पैसा ने दवाई ने साधन पर केवल अपने परिवार के पास वापिस गाउं पहुंचने की लगन